ऑस्ट्रेलिया के Mitchell Starc इस समय फॉर्म में दिखाई नहीं दे रहे। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो ODI series खेली गई है, उसमें कल के मुकाबले में लियाम लिविंगस्टोन ने उनकी आखिरी ओवर में 28 रन मारे, यानी कि जिसमें चार छक्के और एक चौका शामिल था, एक बॉल डॉट थी। इससे पहले रोहित शर्मा ने भी उनका यही हाल किया था, जिस तरह से उन्होंने भी चार छक्के और एक चौका लगाया था। यानी कि Mitchell Starc जो केकेआर के खिलाफ क्वालिफायर में और फाइनल में गेंदबाजी की थी, उसके अलावा Mitchell Starc का आउट ऑफ फॉर्म दिखाई दे रहे हैं, जिस तरह से उन्हें कोई भी बल्लेबाज धुलाई कर रहा है। क्या Mitchell Starc का फॉर्म में नहीं है? क्या Mitchell Starc अपने लाइन और लेंथ पर कंट्रोल नहीं रख पा रहे? क्या Mitchell Starc ऑस्ट्रेलिया के सबसे वर्स्ट बॉलर बन चुके हैं? क्या Mitchell Starc सबसे ज़्यादा कुटाई खाने वाले गेंदबाज बन चुके हैं? ऐसे ऐसा ही लग रहा है कि उनके जब जब कोई मैच खेलने के लिए वो ग्राउंड पर उतरते हैं, ऐसा ख़राब रिकॉर्ड उनके नाम जुड़ जाता है कि ऑस्ट्रेलियाई टीम को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। क्योंकि जब भी उन्होंने इससे पहले गेंदबाजी करते थे तो बल्लेबाजों की गिल्लियाँ उखड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ते, लेकिन जिस तरह से वो उनकी लेन और लेंथ बिगड़ चुकी है, रोहित शर्मा ने उन्हें जब 28 रन मारे थे उसके चलते अब उनकी लाइन और लेंथ बिगड़ चुकी है। और केकेआर में भी जब वो खेल रहे तो उन्होंने ज़्यादा कुछ परफॉर्म नहीं किया था, बस क्वालिफायर और फाइनल में अच्छी गेंदबाजी कर कर उन्हें मैच ज़रूर जिताया था, लेकिन जब भी वो ग्राउंड में उतर रहे हैं कोई ना कोई ख़राब रिकॉर्ड उनके नाम जुड़ा है। कल ऐसा ही रिकॉर्ड उनके नाम जुड़ा, लियाम लिविंगस्टोन ने उनके आखिरी ओवर में 28 रन काढ़े, इसके चलते ही उन्होंने काफ़ी बड़ा स्कोर, जो कि कम इस ओवर के मैच में, जो कि 39 का ही ओवर मैच था, क्योंकि बारिश के चलते मैच को कम कर दिया गया था। उस मुकाबले में भी ऑस्ट्रेलिया काफ़ी रन से हारी, लेकिन जो रिकॉर्ड Mitchell Starc के नाम जुड़ा है वो काफ़ी ख़राब है, निंदनीय है, क्योंकि उनकी एक बड़े प्लेयर के तौर पर उन्हें देखा जाता है। ऑस्ट्रेलिया की जो भी प्लेयर होते हैं वो कुछ ना कुछ अलग करते हैं, लेकिन इस समय स्टार्क जो कर रहे हैं उनका उल्टा ही हो रहा है। स्टार्क ने जिस तरह से रन खा रहे हैं, उनकी गेंदबाजी में इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, लेकिन फिर भी ऑस्ट्रेलिया उन्हें कंटिन्यूसली मौका दे रही है। कल के मुकाबले में जिस तरह से उनकी कुटाई की गई लियाम लिविंगस्टोन की तरफ से, और उन्हें फास्टेस्ट हाफ सेंचुरी लगाई लॉर्ड्स पर और ट्वेंटी सेवन बॉल पर सिक्सटी टू रन की पारी खेली, ये एक प्लेयर के लिए बड़ा अचीवमेंट था। क्या फ्रेंड्स आपको भी लगता है कि स्टार्क का फॉर्म खत्म होना ऑस्ट्रेलिया के लिए सबसे ख-, बड़ी खतरे की घंटी है, क्योंकि अभी आजकल अगले साल जो champion trophy होने वाली है उन्हें वहाँ का ज़रूरत पड़ सकती है। आपको क्या लगता है, क्या स्टार्क का फॉर्म में ना होना ऑस्ट्रेलिया के लिए खतरा है? आपकी जो भी राय इस वीडियो के बारे में कमेंट में बताएं और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल पर जुड़े रहे। Good bye friends.